Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं, काफ़ी स्टूडेंट फ़ोन भी कर रहे हैं मेरे पास और चीज़ें पूछ रहे हैं AIIMS के बारे में, जो अभी AIIMS के BSc nursing और पैरामेडिकल एंट्रेंस एग्जाम का जो अभी आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप हो रहा है, तो अभी इसके अकॉर्डिंग काफ़ी स्टूडेंट फ़ोन कर रहे हैं और एक दो तीन वीडियो में बनाए भी था। तो चलिए इस वीडियो में कुछ चीज़ें और क्लियर करते हैं। जैसे देखिए, जो स्टूडेंट पैरामेडिकल BSc nursing करना चाह रहे हैं 2023, 2023 बैच में, अभी 2023 का एंट्रेंस एग्जाम होने वाला है, अभी एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप किया जा रहा है पैरामेडिकल का और BSc nursing का। तो ये देखिए डेट इसमें मैंने बताया था कि रजिस्ट्रेशन इसमें तीन स्टेप में रजिस्ट्रेशन हो रहा। फर्स्ट पे क्या है, इसमें बेसिक रजिस्ट्रेशन हो रहा है। बेसिक रजिस्ट्रेशन की जो डेट थी 15 से शुरू हुई थी, 15 फरवरी से, और जो इसका लास्ट अभी है, अभी अगर आप नहीं किए हैं बेसिक रजिस्ट्रेशन पैरामेडिकल का और BSc nursing का, देखिए बेसिक रजिस्टर बेसिक रजिस्ट्रेशन जो है ये एक ही करना है, या आप BSc nursing के लिए कर रहे हैं या पैरामेडिकल के लिए, आपको जाके डिवाइड करना है बेसिक इसमें आपका फाइनल रजिस्ट्रेशन में। तो ये चीज़ है। तो इसमें 16/3 तक अभी भी आप बेसिक रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, 3 मार्च तक है और आज मार्च ए वन मार्च है, 1 मार्च है। और ये देखिए अब generation code for final registration for BSc nursing, final registration के लिए जो जनरेशन कोड जारी होने लगा है वो 1 तारीख से आपके कोड जारी होने लगे हैं, मीन्स आज से 1 तारीख से, 1 मार्च से। तो फिर उसके बाद जब जनरेशन कोड हो जाएगा तुरंत जस्ट आप फाइनल रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं। 1 तारीख से लेके 22 मार्च तक फाइनल रजिस्ट्रेशन चलेगा। तो ये सब चीज़ें आप अच्छे से कर लीजिए। अगर आप खुद नहीं कर पा रहे हैं तो इंटरनेट कैफ़े जहाँ पे शॉप हो वहाँ पे जाके कर लीजिए, साइबर कैफ़े से। तो ये सब चीज़ें आप अच्छे से कर लीजिए। चलिए कुछ चीज़ें देखते हैं इसके बारे में, एग्जाम से रिलेटेड बारे में के कैसे क्या चीज़ें हैं। तो अगर यहाँ कोर्स की बात की जाए तो कोर्स यहाँ समझिए काफ़ी कोर्स पैरामेडिकल के और ये आपको मिल जाएंगे यहाँ से अगर करने हैं। देख लीजिए optometry, B R I T, dental, D H, काफ़ी कोर्सेस आपको यहाँ पर मिलेंगे। अगर आप ये कोर्स करना चाहते हैं तो आप ये सभी कोर्स यहाँ से कर सकते हैं। और अगर ये देखिए BSc nursing के लिए अगर आप डाल रहे हैं फॉर्म, BSc nursing यही बता दे रहे हैं, BSc nursing only girls के लिए है, इसमें बॉयज़ अप्लाई नहीं कर सकते। और जो पैरामेडिकल का कोर्स है उसमें गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन BSc nursing के लिए ओनली गर्ल्स ही फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, आपको पता भी होगा। और ये देखिए BSc nursing के लिए आप जितने AIIMS हैं, 14 AIIMS हैं टोटल, 14 AIIMS में कितने कितने टोटल सीटें हैं यहाँ पे दिखाई गई है और किस कैटेगरी की कितनी सीटें हैं यहाँ पे अच्छे से सब चीज़ें एक्सप्लेन की गई है। आप अच्छे से इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अभी ये जो प्रॉस्पेक्टस मैं ये बता रहा हूँ ये 2022 का है। जैसे ही 2023 का प्रॉस्पेक्टस आएगा तुरंत आपको एकदम अच्छे से एक्सप्लेन किया जाएगा। लेकिन सभी चीज़ें कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो कि यही रहने वाली हैं, इसमें कोई भी चेंजेज नहीं होगा। तो इसीलिए मैं थोड़ा सा आपको जानकारी प्रोवाइड करा दे रहा हूँ। और काफ़ी स्टूडेंट वीडियो को लाइक नहीं करते, पता नहीं, इसीलिए मैं चीज़ एक चीज़ बता दूँ, यूट्यूब पे क्या चीज़ है अभी सिनेरियो चल रहा है कि यूट्यूब पे जो फालतू की वीडियो होती हैं, बकचोदी वाली वीडियो होती है, मतलब कॉमेडी, उससे कोई लेना देना नहीं है, स्टूडेंट का समय भी बर्बाद होता है। वो वीडियो अगर आप देखेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो यूट्यूब पे वही मिलेंगी। क्यों क्यों एजुकेशन में क्यों ज़्यादा लोग नहीं आ पा रहे हैं? क्योंकि ये गलती है देखने वाले की, वो देख लेता है और लाइक भी नहीं करता है और निकल जाता है। अगर अभी मतलब फालतू की वीडियो तो ज़रूर वो लाइक करके जाएगा, अगर फालतू की वीडियो देखता है वो लाइक कर लेगा, लेकिन एजुकेशन से संबंधित है जिससे कुछ उसका भविष्य बनने वाला है उसको लाइक नहीं करता वीडियो। इसीलिए जो एजुकेटर आ रहे हैं यूट्यूब पे वो क्या करते हैं, वो अपना एक बैच चलाते हैं, मतलब पेड बैच, जो पैसे पे चलाते हैं, अपना पैसे लेके कोर्स निकालते हैं। इसीलिए तो निकालते हैं क्योंकि उनको ये चीज़ पता है कि लाइक और सब्सक्राइब शेयर आप लोग करते नहीं, मतलब बढ़ाते नहीं है ना। ये चीज़ें अप्रिसिएशन होता है ना, जो एजुकेटर होते हैं उनको अप्रिसिएट मिलता है कि हाँ स्टूडेंट जो हैं ज़्यादा फॉलोअर्स बढ़ रहे हैं और डिमांड है, तो वो मेहनत भी करते हैं। लेकिन नहीं, ऐसा नहीं, सिर्फ फालतू की वीडियो को लाइक ही ना करें प्लीज़। वीडियो को कहीं पर भी आप देख रहे हैं एजुकेशन से संबंधित है तो वीडियो को ज़रूर वीडियो को लाइक करें अगर उस वीडियो से आप कुछ भी सीख रहे हैं। ये देखिए आपके एंट्रेंस एग्जाम कहाँ पे होने वाले हैं, तो एंट्रेंस एग्जाम ये देख लीजिए, जो आपका क्वेश्चन पेपर होगा वो हिंदी में भी आएगा और इंग्लिश में भी आएगा, ये चीज़ हो गया। और नेम ऑफ द सेंटर, ये जो पैरामेडिकल के जब एग्जाम होंगे तो इस इस सिटी में आपके एंट्रेंस एग्जाम होंगे। आपको इसके अकॉर्डिंग देख लीजिए, पटना, रायपुर, चंडीगढ़, दिल्ली, बंगलौर, तिरुवनंतपुरम, मुंबई, भोपाल, भुवनेश्वर, जोधपुर, चेन्नई, देहरादून, कोलकाता। तो ये सब चीज़ यहाँ पे आपके एंट्रेंस एग्ज़ाम होंगे। और एंट्रेंस एग्ज़ाम होंगे तो उसमें क्वेश्चन भी आएंगे, और क्वेश्चन आएंगे तो कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आएंगे और सिलेबस क्या रहेगा, सिलेबस आपको मैंने बता बता दे रहा हूँ, इलेवंथ और ट्वेल्थ से आएगा। केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी इलेवंथ और ट्वेल्थ आपको कवर करनी पड़ेगी। और दो घंटे का आपका पेपर होगा और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेंगे। फिजिक्स से तीस क्वेश्चन आएंगे, केमिस्ट्री से भी तीस क्वेश्चन और बायोलॉजी से तीस क्वेश्चन और जनरल नॉलेज से दस क्वेश्चन आएंगे। अगर आप BSc nursing का एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हैं तो ये इतने क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। और अगर पैरामेडिकल के एग्जाम देंगे तो आप इसमें जनरल नॉलेज के दस नंबर माइनस कर दीजिए, टोटल नब्बे क्वेश्चन ही आएंगे। और ये दो घंटे का है, वो डेढ़ घंटे का रहेगा, ये इतना फ़र्क रहेगा। तो ये चीज़ें हो जाएंगी। और ये देख लीजिए, one paper half one and half hour duration, तो ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ये फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी ओनली पूछी पूछी जाएगी। और मैथ वाले स्टूडेंट भी पैरामेडिकल के कोर्स कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे दिया गया है आप फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से 90 क्वेश्चन टोटल आएंगे, 30 30 30 क्वेश्चन पैरामेडिकल का अगर एंट्रेंस एग्जाम देंगे और डेढ़ घंटे में आपको क्वेश्चन फिनिश करने रहेंगे, तो ये चीज़ हो जाएगा। और इसमें कितनी आपका सब चीज़ें आपको मैं बता ही दे रहा हूँ, बता दिया हूँ या बता ही रहा हूँ कि कितने आपका क्वेश्चन पेपर कैसे रहेगा। फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी अलेवेंथ और ट्वेल्थ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश रहेगा और माइनस मार्किंग भी रहेगी। माइनस मार्किंग जो होती है ये one by one by third होता है। मीन्स अगर आप तीन क्वेश्चन गलत, मान लीजिए तीन क्वेश्चन गलत किए हैं और एक क्वेश्चन सही कर दे रहे हैं तो आपका ये तीन बराबर हो जाता है। मतलब आप माइनस मार्किंग है ये समझ के चलिए कि माइनस मार्किंग है, क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश दोनों आएगा, ये सब चीज़ें। और जो आपको कुछ चीज़ें ये लग रही हैं कि अभी छूट रहा है, ये चीज़ नहीं बताया जा रहा है, तो अभी 2023 का प्रॉस्पेक्टस डाउनलोड होगा, अभी उस पर वेबसाइट पे अभी अपलोड नहीं किया गया है AIIMS की तरफ से। जैसे ही वेबसाइट पे अपलोड किया जाता है आपको वो भी बताया जाएगा। सब चीज़ें यही रहने वाली हैं, ज़्यादा हेर फेर नहीं होगा। तो AIIMS में जिस भी स्टूडेंट को कॉलेज लेना है वो एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई करके एंट्रेंस एग्जाम देके आप BSc nursing paramedical के कोर्स कर सकते हैं। काफ़ी स्टूडेंट अप्लाई कर भी रहे हैं, लेकिन एंट्रेंस एग्जाम के लिए आपको अच्छे से प्रिपरेशन भी करना पड़ेगा। अगर मेरे चैनल के माध्यम से आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो चलिए मैं एक चीज़ें आपको अच्छे से वो भी दिखाई देता हूँ। ये आप यूट्यूब ओपन कर लीजिए। यूट्यूब ओपन करने के बाद ये मेरे चैनल का नेम है, इस पर सर्च कर लीजिए seat in NEET channel. YouTube पे जैसे ही सर्च करेंगे ये आपको लोगो मिल जाएगा और ये मेरे चैनल है, इस लोगो पे आप क्लिक कर लीजिए। जैसे ही लोगो पे क्लिक करेंगे मेरे चैनल पे फ्रंट पे आएंगे। तो अभी मैं तो अभी यूट्यूब पे एकदम फ्री आपको सब वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो अभी ऐसा कुछ नहीं है कि पेड कोर्स मेरा चल रहा है। तो आप फ्री में सभी वीडियो रिवाइज करें और हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन की गारंटी है भाई। फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से कोई क्वेश्चन बाहर जाएगा ही नहीं। तो ये देखिए मेरे चैनल पे 1200 वीडियो अपलोड है, छब्बीस हज़ार सब्सक्राइबर हैं और आप वीडियो को रिवाइज करना है तो आप वीडियो को रिवाइज कर सकते हैं। कैसे करेंगे, प्लेलिस्ट में आप जाइए, प्लेलिस्ट ये देखिए home section, video section, short, live, playlist, इस प्लेलिस्ट पे आप क्लिक कर लीजिए। प्लेलिस्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे, मैं न्यू प्लेलिस्ट जो अभी मैं क्वेश्चन करा रहा हूं और आपको सब प्रीवियस वीडियो रिवाइज करनी पड़ेगी, तभी आपका ये समझिए बेनिफिट होगा, तभी आपका, मैं इसीलिए तो कह रहा हूँ फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी आपको कोई क्वेश्चन आपको ऐसा नहीं है कि मिलेगा नहीं, हंड्रेड परसेंट सभी क्वेश्चन आपको वीडियो से मिलेंगे, क्योंकि मैं objective type question, previous year question सभी कवर किया हूँ, कोई क्वेश्चन छोड़ा ही नहीं हूँ टॉपिक वाइज। तो ये चीज़ है ना। तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी जो मैंने 2020 में, 2021 में और 22 में प्रिपरेशन कराया था, तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी कराया था, तो वो आपको रिवाइज करनी पड़ेगी। तो प्लेलिस्ट वाइज वीडियो आप रिवाइज कर लीजिए। प्लेलिस्ट में क्लिक करेंगे प्लेलिस्ट पे तो आप देखिए प्लेलिस्ट वाइज वीडियो ऐसे आप टोटल रिवाइज करिए। कैसे रिवाइज करना है, रिवाइज करने का सबसे अच्छा तरीका है कि अगर आपको रिवाइज करना है तो आप नोट्स बुक में प्लेलिस्ट का नाम लिख लिया करिए। जैसे देखिए प्लेलिस्ट पे ओपन करिए तो वहाँ लिख लीजिए आप नोट्स बुक में रिप्रोडक्टिव हेल्थ है N C R T M C Q, इसमें मैंने एक वीडियो डाली है, इसको देखने के बाद फिर नेक्स्ट प्लेलिस्ट वाले पे जाइए, इस पे जाइए ह्यूमन रिप्रोडक्शन, ह्यूमन रिप्रोडक्शन पे चले जाइए तो ऐसे human reproduction, biology, figure based MCQ, ऐसे सभी प्लेलिस्ट नेम वाली वीडियो आप रिवाइज कर लीजिए। Physics, chemistry, biology hundred percent selection हो जाएगा, कोई उसमें ए, मतलब कोई ये असमंजस है ही नहीं। तो चलिए, और इस नोट डाउन नोट अपने नोट्स बुक में नोटबुक बनाते रहिए, लास्ट में रिवाइज करना है। और अभी मैं भी वीडियो में प्रिपरेशन करा रहा हूँ, जैसे देखिए फंजाई के ऊपर अभी पूरा एकदम एक्सप्लेन कर रहा हूँ। फंजाई का पूरा, फंजाई जो है ना एनसीईआरटी आपका अलेवेंथ में है, तो अलेवेंथ का जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट टॉपिक है मैं वो डिस्कस कर रहा हूँ अभी, क्योंकि मैं पूरा सबसे पहले जो सभी चैप्टर कवर किया हूँ फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के, अब वो चैप्टर मैं कवर कर रहा हूँ जो थ्योरी वाले पोर्शन जो इम्पॉर्टेंट टॉपिक है वो कवर कर दे रहा हूँ। तो आप सभी वीडियो रिवाइज करते रहें डेली के डेली, और प्रीवियस वीडियो लगभग एक दिन में दस बीस वीडियो रिवाइज कर लिया करिए और उसको नोट डाउन कर लीजिए। और न्यू वीडियो तो मैं करा ही रहा हूँ जो समय मिल रहा है। Thank you.